राम राम। उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और ट्वेल्थ बोर्ड का तैयारी कर रहे होंगे। आपको पता है कि डेली 12 बजे आपको ट्वेल्थ का एकदम चैप्टर वाइज एक वीडियो मिलता है। ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल है। कैसे? कि पहले तो मैं आपको क्या करा रहा हूँ, एनसीईआरटी से क्वेश्चन करा रहा हूँ, थ्योरी करा रहा हूँ, और फिर जैसे एनसीईआरटी से खत्म होगा तो पूरे क्वेश्चन बैंक से क्वेश्चन कराऊंगा, तो आपको बहुत बेनिफिट होने वाला है। ठीक है, तो मेरा पिछला दिन जो आप वीडियो देखे होंगे उसमें एक्सरसाइज 2.2 का लगभग कुछ क्वेश्चन बना था, ठीक है, और कुछ क्वेश्चन रह गया था जिसको अभी हम लोग देखेंगे। और आज हम लोग वैसे वैसे क्वेश्चन को देखेंगे जो बोर्ड एग्जाम में आता है और वीवीआई क्वेश्चन है, मतलब जो बार बार एग्जाम में आया है या आएगा इस टाइप से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ से हम लोग का क्वेश्चन छूटा हुआ था तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन यही है, आपसे पूछेगा कि इसका सिंपलेस्ट फॉर्म बताओ। क्वेश्चन कह रहा है कि find simplest form, simplest form, इसका सिंपलेस्ट फॉर्म बताना है। क्वेश्चन देखिए क्या है, आराम से पहले क्वेश्चन लिखते हैं फिर आप देखिएगा। के सामने क्वेश्चन है tan इनवर्स, tan इनवर्स ऊपर है x बटा में क्या है root under a square minus x square. यही है क्वेश्चन और एग्जाम में कई एक बार आया है। कैसे इसका सिंपलेस्ट फॉर्म आप बता पाएंगे, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा। जब भी इनवर्स ट्रिगो में आपसे सिंपलेस्ट फॉर्म पूछेगा ना, तो क्वेश्चन देखने के बाद आपको जस्ट क्या करना है जानते हैं, आपको ये सोचना है कि इसमें क्या पुट करूं। सबसे पहला काम पुट करना, एक्स की जगह पर ऐसा क्या पुट करें कि मेरा क्वेश्चन बन जाए। तो फॉर्मेट अगर आपको याद है तो बहुत अच्छा, याद नहीं है तो कर लेंगे, कल के वीडियो में हमने बताया है, समझ रहे हैं। कल के वीडियो में क्या बताया कि अगर root under one minus x square हो, यहाँ a square minus x square है, तो बोले भी थे कि जब ए आएगा ना तो ए ले लेना है, इसको वन ही समझना है। तो वन माइनस एक्स स्क्वायर में हमेशा साइन और नहीं तो कॉस पुट होता है, तो यहाँ साइन पुट होगा, साइन, और ए लगा हुआ है इसीलिए ए साइन, ठीक है। तो एक लाइन हमको मिल गया है, कल बता चुके हैं, आप लोग ध्यान से देख लेंगे। पुट एक्स बराबर ए साइन थीटा, ये काम आपको सबसे फर्स्ट में कर लेना है। टेन इनवर्स एक्स, एक्स के जगह पर ए साइन थीटा।
बहुत आराम से बनाते हैं, प्यार से आप देखिए। रूट अंडर ए स्क्वायर के A square minus X square, यानी जो भी एक्स है ना उसका स्क्वायर, तो क्या है, एक्स है ए साइन थीटा, तो उसका स्क्वायर हो जाएगा A square sine square theta, ठीक है। चलिए tan inverse A sine theta बटा में, देखिए यहाँ भी ए स्क्वायर यहाँ भी ए स्क्वायर, अगर हम ए स्क्वायर कॉमन ले सकते हैं। अच्छा आप बताइए ए स्क्वायर रूट के अंदर है और रूट के बाहर आएगा तो क्या बन जाएगा, ए, मतलब हम रूट के अंदर ए स्क्वायर कॉमन ले रहे हैं, लेकिन रूट के बाहर आया तो बन गया ए, और रूट के अंदर बच कौन गया, यहाँ से तो common one minus sine square theta. बोलिए कोई तकलीफ है? नहीं ना, कोई तकलीफ नहीं होना चाहिए, नहीं ना। चलिए बहुत अच्छा। अब आप देखिए टेन इनवर्स, इस ए से ही ए को कैंसिल कर सकते हैं, ऊपर बचा साइन थीटा और नीचे देखिए root under one minus sine square theta बराबर टेंथ का फॉर्मूला है root under one minus sine square theta बराबर क्या होता है, कॉस थीटा, यानी इसका हो जाएगा cos square, one minus sine square theta बराबर कॉस स्क्वायर, स्क्वायर से रूट कैंसिल, यानी रिजल्ट आएगा कॉस थीटा, यानी आ गया कॉस थीटा। कोई तकलीफ? Root under one minus sine square theta equal to cos theta, बस हो गया। साइन बटा कॉस आप जानते हैं क्या होता है, आप बोलेंगे टेन होता है, साइन बटा कॉस टेन होता है, तो टेन थीटा, ये टेन से टेन इनवर्स कैंसिल हो गया, बचा केवल थीटा, ओनली थीटा। तो आपका आंसर क्या आएगा, आंसर जो आने वाला है उसको ध्यान से देखिए। देखिए आप यहाँ देखिए, यहाँ पे x बराबर ए साइन थीटा, हमको केवल थीटा का वैल्यू निकालना है, तो ए जो है मल्टीप्लाई में इधर कट हो जाएगा डिवाइड में, तो हो जाएगा x बाई ए, ए चला गया, बचा साइन थीटा, और हमको केवल थीटा चाहिए, केवल थीटा। तो बोलिए साइन इधर ठीक ठाक है, उन्हें जाएगा तो साइन इनवर्स बन जाएगा, तो साइन इनवर्स एक एक्स वाई ए जैसे के तैसे एक्स वाई ए, मतलब आ गया थीटा के वैल्यू आ गया sine inverse X by A, यही आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। थीटा के मान निकाले साइन इनवर्स एक्स वाई, आप समझ रहे होंगे, हम पिछले दिन सिखाए हैं। तो ये आपका जो क्वेश्चन था इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये कंप्लीट हो गया। बोर्ड एग्जाम में आता है इस टाइप का क्वेश्चन, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लेंगे और हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ेंगे।
आपको वही सब क्वेश्चन कराया जाएगा ना जो बोर्ड के लिए एकदम वीवीआई है, ये सब बोर्ड में आता है, आप क्वेश्चन बैंक में देखेंगे। और हम फिर कल क्वेश्चन बैंक से केवल ऑब्जेक्टिव कराने वाले हैं। कल जितना 10 साल में जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आया 10 वर्षों में, वो सारा ऑब्जेक्टिव कल आपको एक घंटे की क्लास में मिलने वाला है। यानी कल का क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए। ठीक, चलिए 10 साल में जितना ऑब्जेक्टिव पूछा है कल के कल विथ प्रूफ, यानी क्वेश्चन के बगल में लिखा रहेगा, क्वेश्चन बैंक से उसको स्कैन किया हुआ रहेगा, मतलब कहीं से आपको जो है ना फायदा मिलेगा, किसी भी एंगल से आप सोचेंगे तो बहुत बेनिफिट होने वाला है। तो कल का क्लास और ज्यादा इंपॉर्टेंट। चलिए आते हैं, ये क्वेश्चन है, प्यार से पहले क्वेश्चन को ना प्यार से देखा जाता है हमेशा। Sine inverse root under one minus cos x बट्टा में वन प्लस कॉस एक्स, यही क्वेश्चन है। आप देख रहे हैं, उम्मीद करते हैं कि आप देख रहे हैं, ठीक है। और देखिए और कॉपी और पेन के साथ देखिए कभी भी, क्योंकि ये पढ़ाई लिखाई का चीज है तो आपको कॉपी पेन रखना है, क्योंकि हम क्वेश्चन बनाने के दरमियान बहुत सारा बात बोल जाते हैं, इसमें ये लगेगा, ऐसे होगा, वैसे होगा। तो अगर आपके पास कॉपी नोट कॉपी होगा, पेन होगा, तो आप उसको क्या करेंगे, नोट कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि आपका एग्जाम के समय है, तो आप इस चीज को बहुत गौर से देखेंगे, गौर से समझेंगे। चलिए अब ये क्वेश्चन आ गया, यहाँ तो पुट करने वाला कोई बात ही नहीं है क्योंकि एक्स उक्स है नहीं, डायरेक्ट है वन माइनस कॉस एक्स अब बटा में वन प्लस कॉस एक्स। एक मिनट आपको हम एक चीज बता दें, पानी पी लेते हैं, आपको एक चीज बता दें कि यह ऐसा फॉर्मूला है ना, वन माइनस कॉस एक्स बटा में जो वन प्लस कॉस एक्स है, आप इसको मान लीजिए कि मैथ में ना, अगर आप ट्वेल्थ में मैथ से पढ़ रहे हैं, ये ऐसा फॉर्मूला है एक कि इंटीग्रेशन से लेके डिफरेंशिएशन से लेके आ खुद ट्रिगो में तो ट्रिगो है, ये हर जगह ही यूज होता है और बच्चा इसको याद नहीं रख पाता है। लेकिन अभी हम आपको दिखाते हैं और सिखाते हैं, प्यार से मेरे साथ एक मिनट टाइम दीजिए, हम आपको सिखाते हैं एकदम नोट में। One minus cos x, one minus cos x, एगो है वन प्लस कॉस एक्स, ये दो फॉर्मूला है, दोनों मिलता जुलता है। देखिए आज के बाद न भूलिएगा मत, ठीक है।
आज के बाद भूलिएगा मत इसको, कब तक? जब तक कि आपका ट्वेल्थ बोर्ड का एग्जाम नहीं हो जाए तब तक। उसके बाद भूल भी जाएंगे तो ज्यादा दिक्कत नहीं है, ठीक है, लेकिन एग्जाम तक नहीं भूलिए, क्योंकि आपका एग्जाम है तो उसमें नंबर बहुत जरूरी है। वन माइनस कॉस एक्स, जब माइनस रहेगा ना, सेम माइनस है खाली प्लस, इतने का फर्क है, तो वन माइनस रहेगा तो फॉर्मूला कर दीजिएगा two sine square x by two, यानी माइनस रहेगा ना तो साइन, माइनस रहेगा तो साइन, माइनस रहेगा तो साइन, और यही प्लस रहेगा तो cos, two cos square x by two. आप इस फॉर्मूला को अपने नोट कॉपी में लिख लीजिए, और उससे ज्यादा जरूरी है कि आप अपने दिमाग में लिख लीजिए, बहुत जरूरी है, ठीक है। आप इसको एकदम नोट कॉपी में नहीं, दिमाग में छाप लीजिए, बहुत काम करेगा ये। छाप लिए। अब देखिए क्वेश्चन पे आ रहे हैं, टेन इनवर्स के टेन इनवर्स, बोलिए रूट अंडर तो root under, one minus cos x, one minus cos x क्या होगा, two sine square x by two, two sine square x by two बटा one plus cos x, two cos square x by two. यहाँ जितने भी लोग पढ़ रहे हैं सब लोग समझदार हैं, ऐसा हम मानते हैं। अब आप देखिए प्यार से, ये टू से टू कैंसिल हो गया, तो बचा क्या, tan inverse root under sine बटा में कॉस टेन, यानी साइन स्क्वायर बटा में कॉस स्क्वायर मतलब टेन स्क्वायर, और एंगल जैसे के तैसे। और आप समझदार लोग है ये हैं, आपको बहुत पहले से पता है कि ई स्क्वायर से ई रूट क्या हो जाएगा, कैंसिल। मतलब बात अब साफ है कि क्वेश्चन बन गया। देखिए कितना जल्दी क्वेश्चन बना, ये आप देखिए गौर से। टेन इनवर्स तीन लाइन में बन गया, टेन एक्स बाई टू। आपको ये भी पता है सर कि टेन इनवर्स से टेन कैंसिल होता है, बचा एक्स बाई टू, और यही आपका आंसर हो गया। ये कितना प्यार से क्वेश्चन बन रहा है, बशर्ते कि आपको थोड़ा सा फॉर्मूला याद होना चाहिए, क्योंकि मैथ जानते हैं, मैथ क्या है, मैथ में एक समस्या है कि आपको फॉर्मूला भी आने चाहिए, कॉन्सेप्ट भी आने चाहिए और बेसिक कैलकुलेशन भी आने चाहिए। अगर तीनों चीज आएगा तब क्वेश्चन बनेगा। मान लीजिए अगर किसी को केवल फॉर्मूला याद है तो भी नहीं बनेगा, क्योंकि फॉर्मूला रखने से तो नहीं बन रहा है, इसको कुछ करना पड़ रहा है, यानी बेसिक कैलकुलेशन करना पड़ रहा है। और दूसरा केवल फॉर्मूला और बेसिक कैलकुलेशन हो, और कब फॉर्मूला लगाना है कब ना लगाना है, ये आपको कॉन्सेप्ट सिखाएगा। मतलब मैथ में ना तीन चीज, फॉर्मूला, कॉन्सेप्ट, बेसिक कैलकुलेशन और चौथा मेरे तरफ से प्रैक्टिस। अगर ये चार चीज है ना भाई, तो मैथ में ना आपसे बढ़िया स्कोर कोई नहीं कर पाएगा। ठीक, ये चीज ध्यान रखिएगा। चलिए ये हो गया ना, आगे आते हैं।
प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। अगला क्वेश्चन को देखिएगा। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, टेन इनवर्स कॉस एक्स। आप क्वेश्चन बैंक में देखिए, सब क्वेश्चन पूछा हुआ क्वेश्चन है सब। Cos x minus sine x बटा cos x plus sine x, ठीक है। आप लोग गौर से देखिएगा, जो भी होंगे गौर से देखेंगे, क्योंकि ट्वेल्थ में ना मैथ तो बहुत कम, मतलब बॉयज अक्सर ज़्यादा बॉयज लेते हैं, क्योंकि बिहार में एक सिस्टम बना हुआ है कि अगर लड़का है तो मैथ्स ले लो और लड़की है तो बायो ले लो, ज़्यादातर। ये नहीं बोलेगा एकदम हंड्रेड परसेंट नहीं, कोई भी चीज़ अपने आप में हंड्रेड परसेंट प्योर नहीं है, मतलब दस परसेंट ऐसा भी होता है कि बच्चा अपने अकॉर्डिंग लेते हैं, लेकिन कुछ जैसे गाँव में देखे हैं हम लोग का हर जगह का सिस्टम बना हुआ है कि अगर बॉयज है तो ज़्यादा वो मैथ्स लेने का कोशिश करेगा और गर्ल्स है तो बायो, लेकिन ये गलत है। आपको जिसमें इंटरेस्ट है उसको लीजिए ना। चलिए ये है क्वेश्चन। अब देखिए अगर आपको इंटरेस्ट है तो पता चल रहा होगा, टेंथ में ऐसा पढ़े होंगे ये क्या है, इसको बनाना है, और यहाँ पुट करने की कोई संभावना ही नहीं है क्योंकि एक्स वक्स है नहीं, डायरेक्ट ट्रिगो है, तो ट्रिगो है तो ट्रिगो से लपटेंगे, अगर ट्रिग्नोमेट्री है तो ट्रिग्नोमेट्री से बनेगा। तो अब गौर कीजिए कैसे बनेगा सर, ये कॉस माइनस साइन या कॉस प्लस साइन, इसका तो कोई फॉर्मूला भी नहीं है, फॉर्मूला भी नहीं है, क्या है, क्या कोई फॉर्मूला नहीं है। तो एक चीज ध्यान रखिएगा, हम लोग दसवां में पढ़े थे, अंश और हर में अपना मन से कोई भी चीज से डिवाइड कर सकते हैं, अंश और हर दोनों में, क्योंकि बैलेंस रहेगा। तो क्या करते देखिए, टेन इनवर्स, आपको पता है कि टेन इनवर्स टेन से कैंसिल होगा, तो हम चाहेंगे कि इधर कथी आए, टेन आए, और टेन आने के लिए किससे डिवाइड करना पड़ेगा, अगर कॉस से करते हैं तो कॉस बटा कॉस वन और साइन बटा कॉस टेन, हाँ कॉस से डिवाइड कर देंगे, साइन से करेंगे तो गड़बड़ा आ जाएगा, कॉट आ जाएगा ना, तो इसीलिए कॉस से कीजिए कॉस। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि दोनों तरफ कॉस से डिवाइड करने पर ही आप लिख सकते हैं जब आप अभी बना रहे होंगे तो। देखिए कॉस एक्स बटा में cos x minus sine x बटा में कॉस एक्स, मूल बट्टा ई वाला, फिर कॉस एक्स बटा में cos x plus sine x बटा में कॉस एक्स। सर दोनों तरफ हमने अंश और हर, ठीक है, क्या किए, नो, भाग दे दिए कॉस से। भाग देने के बाद जो होने वाला वो आपको पता ही है, ये कैंसिल हो गया, कैंसिल हो गया, यानी आया टेन इनवर्स, ये कैंसिल हो गया वन माइनस साइन बटा कॉस हो जाएगा टेन एक्स बटा वन प्लस टेन एक्स। अब आपका यहाँ भी पेन रुक जाएगा कि अब बनाऊं तो कैसे बनाऊं, हम बोलेंगे पेन नहीं रुकना चाहिए। उसके लिए क्या करना होगा भाई, बताते हैं क्या करना होगा। ये टेन इनवर्स टेन तो आया नहीं, वन वगैरह आ गया, तो ये कैंसिल कैसे होगा, इस पे सोचना है। तो अगर आप फार्मूला थोड़ा मोड़ा जानते हैं ना तो हो जाएगा, अगर नहीं जानते तो नहीं होगा। ये कैंसिल कैसे होगा देखिएगा, हम बनाते हैं टेन इनवर्स, ठीक है, अब बोलेंगे बिल्कुल ठीक है। अच्छा वन है, वन वन है, आप बताइए वन किसका मान है, टेन पैंतालीस की है ना, तो जहां वन लिखा हुआ है वहां टेन पैंतालीस बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे, बोल सकते हैं, ताकि टेन पैंतालीस के मान वन होता है, तो जहां वन लिखा हुआ है वहां टेन, अब पैंतालीस को ना रेडियन में पाई बाई फोर बोलते हैं, ये भी आप जानते होंगे। ओके, माइनस टेन एक्स बटा वन को बोलेंगे टेन, सॉरी वन को वन बोलिए, वन को वन बोल दिए, प्लस, अच्छा अगर एकरा हम एक से गुना कर देंगे तो कोई फर्क पड़ेगा, ताकि दुनिया के कोई नंबर में एक से गुना कीजिएगा कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो वन से गुना किए, अब वन से गुना किए तो वन के जगह पर हम टेन पाई बाई फोर बोल सकते हैं, क्या कि टेन पैंतालीस के मान वन ही होता है, इंटू में टेन एक्स। फायदा क्या हुआ देखिए, देखिएगा tan A minus tan B बटा one plus tan A into tan B, यानी अगर देखा जाए थोड़ा देर के लिए गौर कीजिएगा, इसको ए मान लेते हैं, इसको बी मान लेते हैं, तो ये भी ए हो गया, ये भी बी हो गया। पढ़िए tan A minus tan B बटा one plus tan A into tan B, ये जानते हैं फॉर्मूला है किसका, टेन ए प्लस बी का, क्योंकि टेन ए प्लस बी बराबर होता है टेन ए, सॉरी यहाँ प्लस नहीं माइनस, चलिए ध्यान दीजिएगा, minus tan A minus B का फॉर्मूला होता है tan A minus tan B बटा one plus tan A into tan B, माने एक कर फॉर्मूला ऐसा होता है। आप गौर कीजिए, जब ऐसा है तो उसको हम ऐसा लिख सकते हैं, या इसी का फॉर्मूला ही है। ओके, तो टेन इनवर्स, और अभी आपने देखा ये किसका फॉर्मूला है, टेन ए माइनस बी का, तो टेन आ ए के जगह पर पाई बाई फोर का है कि ए वही यूज हुआ है, अब बी के जगह पर एक्स। अब बोलिए टेन इनवर्स से टेन कैंसिल, बचा पाई बाई फोर।
माइनस एक्स, यही आपका आंसर हो गया। कोई तकलीफ है? बताइए, क्वेश्चन में कोई तकलीफ है आपको? नहीं होगा, केवल आपको ना ध्यान से देखना है। ध्यान से देखिए, मेहनत कीजिए, क्योंकि एग्जाम आपके सामने आ रहा है, आप जान भी रहे हैं। बस ये अक्टूबर चल रहा है, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी में तो आपका एग्जाम ही है। और दूसरी बात है कि आपको प्रैक्टिस भी करने और खाली मैथ तो नहीं पढ़ने हैं, math, physics, chemistry, Hindi, English सब पढ़ना है। तो आप थोड़ा सा ना अपने पढ़ाई को तरीका में चेंज कीजिए और टाइम बढ़ाइए। घर पे जो पढ़ते हैं उसका टाइम बढ़ा दीजिए ना। पहले पढ़ते रहे होंगे चार घंटा, आप कर दीजिए आठ घंटा, जो पाँच घंटा वो कर लीजिए दस घंटा, क्योंकि जब तक आठ दस घंटा नहीं पढ़ेंगे तब तक आपका ट्वेल्थ में एक अच्छा स्कोर नहीं हो पाएगा, क्योंकि ट्वेल्थ का सिलेबस ना बहुत बड़ा है, टेंथ की अपेक्षा बहुत बड़ा है। ठीक है, तो चलते हैं। ये आ गया, देखिएगा गौर से, एकदम छोटा सा क्वेश्चन है इस, ये भी, ठीक है। ध्यान से देखिएगा तो कुछ समझ में आ जाएगा, बशर्ते ध्यान से देखना पड़ेगा। ठीक है, देखिए तो क्वेश्चन को ध्यान से, दिखाई दे रहा है क्वेश्चन आपको? सुनिए, tan inverse three A square x minus x cube a cube minus three A A x square. देखिए लिखा तो बहुत, लेकिन अगर आप tan थ्री थीटा के फॉर्मूला को जानते हैं तो डायरेक्ट दिमाग में अच्छा इसने होता है, क्या बोले हम, समझ में आया? tan थ्री थीटा का फॉर्मूला क्या होता है? Three tan theta, three tan theta minus tan cube theta बटा में one minus three tan square theta. Tan three three tan theta minus tan cube theta बटा one minus three tan square theta, ये फॉर्मूला होता है। तो आप अगर इससे कंपेयर करेंगे ना, थ्री थ्री है, एक्स के जगह पर क्या आने वाला है? टेन, एक्स पर क्या आने वाला है? टेन, टेन मतलब पुट अगर करना है तो टेन पुट होगा। और जब भी क्वेश्चन में ए ए आए, हम उस समय भी बोले थे, अभी बोल रहे हैं, जब ए ए आए लगेगा ना, ए ए बी सी वाला ए, तो आप ए टेन पुट कीजिएगा, चाहे ए साइन चाहे ए कॉस, ए रहेगा तो ए पुट करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
इधर देखिएगा, क्वेश्चन लिख रहे हैं, tan inverse three A square x minus x cube बट्टा a cube minus three a x square. यही क्वेश्चन है। हम लोगों ने क्वेश्चन के फॉर्मेट देख के ये जान लिया है कि x के जगह पर क्या पुट होने वाला है। आप बोलेंगे क्या पुट होने वाला है, हम बोलेंगे कि अभी जस्ट आपको बताए हैं कि x बराबर a tan थीटा पुट होने वाला है। Tan inverse three a square और x के जगह पर क्या है, a tan theta minus x cube, मतलब x जितना है ना ओकर क्यूब कितना हो जाएगा, a cube tan cube theta बट्टा यानी बाई ए क्यू तो a cube minus three a तो ए या एक्स स्क्वायर मतलब a square tan square theta. Tan inverse a square में ए से तो a cube a cube a cube common ले लीजिए, यहाँ क्या बचेगा ध्यान दीजिएगा, ए क्यू कॉमन ले लेंगे, ए क्यू एक बाहर कॉमन आ गया तो three tan theta minus tan cube theta बट्टा यहाँ से भी ए क्यू कॉमन ले लीजिए, ए क्यू कॉमन तो यहाँ कुछ नहीं तो one minus a square a, a cube बाहर थ्री टेन स्क्वायर थीटा। अब आप ही समझदार लोग हैं, ए क्यू से ए क्यू कैंसिल हो गया। अब गौर कीजिएगा, tan inverse three tan theta minus tan cube theta बटा वन माइनस थ्री। और अभी जस्ट आपने पढ़ा है किसका फॉर्मूला है, ये किसका फॉर्मूला है, तो आप बोलेंगे सर ये तो पूरे जो सिस्टम जो है सिस्टम ये टेन थ्री थीटा का फॉर्मूला है, मतलब tan inverse tan three theta, tan inverse से tan cancel three theta three और थीटा के जगह पर क्या हो जाएगा, तो ये निकालना कौन सिखाएगा, यहाँ सिखाएगा।
देखिएगा, हमको केवल थीटा, ए को पहले उन्हें भेजिए तो हो जाएगा एक्स बटा ए बराबर टेन थीटा। हमको चाहिए केवल थीटा, थीटा बराबर टेन जाएगा तो टेन इनवर्स बन जाएगा, तो tan inverse x by A, यानी थीटा के मान आ गया tan inverse x by A, तो फाइनल आंसर आ गया three tan inverse x by A plus, बस बस कुछ नहीं आंसर। तो आप एक बार स्क्रीनशॉट लीजिए, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है और अच्छा क्वेश्चन है मेरे हिसाब से, ठीक है। गौर कीजिए, अच्छा क्वेश्चन है, बेहतरीन क्वेश्चन है, कहीं से कोई दिक्कत नहीं होगा। आप एक बार नोट कर लेंगे और प्रैक्टिस घर पे करेंगे। ये सब वैसा प्रश्न है जो एग्जाम में आता है, हम चिल्ला चिल्ला के बोलते हैं आता है आता है आता है। बस आपको देखना है, समझना है, टाइम देना है, पढ़ाई के पीछे टाइम देना है। आप जिस चीज़ के पीछे टाइम देंगे ना, वो चीज़ आपका अपना हो जाएगा। दुनिया का बस यही एक चीज़ सच्चाई है कि आप जिस चीज़ के पीछे टाइम दीजिए वो चीज़ आपका है, नहीं टाइम दीजिए वो आपका नहीं है। वो रिश्ता हो, वो पढ़ाई हो, वो कमाई हो, जो जहां है बस टाइम दे रहा है उसी से कमा रहा है। कोई आदमी काम करता है तो टाइम देता है तो पैसा कमाता है। हर जगह टाइम। कोई पढ़ने में तेज है मतलब वो टाइम देता है पढ़ने में, बात समझ रहे हैं ना, टाइम देना पड़ेगा। चलिए कोई दिक्कत नहीं ना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये देखिए, ये थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है लेकिन कोई बात नहीं है, हो जाएगा। क्वेश्चन है आपका tan इनवर्स टू कॉस, और क्वेश्चन होगा ऐसे टू कॉस ब्रैकेट चालू, क्वेश्चन होगा two cos bracket two sine inverse two sine inverse one by two. Question ऐसे है भाई साहब, ये थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है। क्वेश्चन ऐसे है, आप क्वेश्चन को देख लिए, आपको बनाना है, ये दो मार्क्स में आएगा, ठीक है। बहुत छोटा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। कैसे आप इसको सोल्व करेंगे ये देखना है, ठीक है। चलिए आप ऐसा बोलिए, टेन के टेन, इनवर्स के इनवर्स, टू कॉस टू, और रुक जाइए। ये देखिए, ये हम फर्स्ट एक्सरसाइज में पढ़े sine inverse one by two, मतलब साइन में कितना डिग्री के मान one by two, sine inverse one by two का मतलब होता है साइन में कितना डिग्री के मान वन बाई टू। आप बोलेंगे तीस का, तीस मतलब पाई बाई सिक्स का, मतलब एकरा जगह पर हम sine inverse one by two को हम बोल सकते हैं पाई बाई सिक्स।
क्या आप समझ पाए? Sine inverse one by two का मतलब होता है साइन कितना डिग्री का मान वन बाई टू, तीस तीस मतलब पाई बाई सिक्स। बोलिए दो से कर जाएगा तीन मरतबे, आ जाएगा tan inverse two cos bracket चालू पाई बाई थ्री। और आप समझदार लोग हैं, देखिए कॉस पाई बाई थ्री को कॉस अब पाई बाई थ्री मतलब साठ, यानी कॉस साठ के मान, कॉस साठ के मान, बहुत अच्छी बात। टेन इनवर्स यहाँ तो टू है और कॉस पाई बाई थ्री मतलब कॉस साठ डिग्री, और कॉस साठ डिग्री के मान होता है कितना, हाफ। तो ये दो से दो कैंसिल, तो बचा क्या, टेन इनवर्स वन, ठीक है। और टेन इनवर्स वन मतलब टेन कितना डिग्री के मान वन, आप बोलेंगे पैंतालीस के, पैंतालीस मतलब पाई बाई, बस आपका प्यारा सा आंसर आ गया। और आप ऐसे ही एग्जाम में बनाएंगे, इतना प्यार से बनाइए कि जो कॉपी चेक करे उसको कोई हेजिटेशन नहीं हो, कोई दिक्कत नहीं हो। ये टू मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक है, कहीं कोई दिक्कत है? चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आपको कुछ क्वेश्चन कराते हैं। आपको अच्छा लगेगा तो बस एक काम कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा दोस्तों में। बस ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन आ गया। देखिए कितना छोटा छोटा क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में आता है। आपका कल ऑब्जेक्टिव आ रहा है, इसलिए आज ऑब्जेक्टिव इस चैप्टर का नहीं कराएंगे। कल क्वेश्चन बैंक का ऑब्जेक्टिव आ रहा है कल, उसमें कल सारा कुछ क्लियर होने वाला है, इसलिए आज लॉन्ग लॉन्ग क्वेश्चन देख लिए हैं। कल हम लोग देखेंगे ऑब्जेक्टिव, और कल जुड़ना ना भूलिएगा बारह बजे। क्यों पता है? कल पूरे दस सालों में जितना ऑब्जेक्टिव आया है उस सारा ऑब्जेक्टिव को एक घंटा लगे, डेढ़ घंटा लगे, खत्म करेंगे। फिर परसों टू मार्क्स यूनिवर्सिटी से जितना भी आज तक आया, जो आप क्वेश्चन बैंक में खोजते रहते हैं, उसको एक वीडियो में मिल जाएगा। फिर फाइव मार्क्स जो आज तक पाँच दस साल में जितना आया सब एक दिन में, यानी थ्री डेज थ्री काम कंप्लीट। उसके बाद फिर मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट, इसी तरह से आगे बढ़ेंगे। जो लोग रेगुलर जुड़े रहेंगे ना, उनका तो इतना बेनिफिट होगा जो वो कभी सोच भी नहीं सकते थे कि इतना बेनिफिट होने वाला है। हाँ, लेकिन जो लोग एक मिनट इधर देखे, दो मिनट उधर देखे, इधर, वो लोग कहीं नहीं। आपको स्टेबल होना पड़ेगा, कहीं भी रुकना पड़ेगा किसी भी चैनल के साथ। हम ये नहीं कहते कि आप मेरे चैनल के साथ जुड़िए और किसी के साथ मत जुड़िए, आप ना हर जगह देखिए, समझिए, लेकिन ये तय कर लीजिए कि हमको किसके साथ जुड़ना है। क्योंकि आजकल बच्चा में क्या है कि यूट्यूब पे बहुत सारे टीचर वीडियो अपलोड करते हैं।
और सब लोग अच्छे पढ़ाते हैं, हम ये नहीं बोलते कि हम अच्छे पढ़ाते हैं। समस्या क्या होता है कि बच्चा में समस्या क्या है कि वो थोड़ा सा इधर देख लिया, थोड़ा सा उधर देख लिया, थोड़ा सा उधर देख लिया। अब कोई टीचर एक पैटर्न से चलता है कि पहले ये बात बताऊंगा, फिर ये बताऊंगा, फिर ये बताऊंगा। अब लड़का इधर ये बात पढ़ा, कोई टीचर उधर वो बात कुछ और पढ़े ले, जिससे कि उसको एक बेस्ट कंसेप्ट में थोड़ा कमी रह जाता है। आप क्या कीजिए, किसी एक टीचर को पकड़िए प्रॉपर, जो आपको अच्छा लगे, समझ आ जाए, वो आपके लिए बेस्ट हो गया। टीचर कुछ चीज को ना बेस्ट नहीं कर सकते आप। जैसे अगर किसी को कहा जाए, आप इलेवेंथ में सेट थ्योरी में पढ़े होंगे, सेट में ये पढ़ाया जाता है कि कोई भी सेट कब होता है, जब वो वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट होता है ना। जैसे अगर आपको कह दिया जाए कि भारत के सबसे सुंदर हीरोइन, आप सेलेक्ट नहीं कर सकते, आप कोई और करेंगे, हम कोई और करेंगे, वो कोई और करेगा। उसी प्रकार से कोई कहे कि भारत के बेस्ट क्रिकेटर, वो भी नहीं कर सकते क्योंकि हम, मेरे नज़र में कोई और, उसके नज़र में कोई और। उसी प्रकार से भारत के बेस्ट टीचर, वो भी नहीं हो सकता है। हो सकता है मैं जिस टीचर से पढ़ता हूँ वो मेरे लिए बेस्ट है, हम उसको अच्छे समझते हैं। कोई लड़का, इतना करोड़ आबादी है भाई, कोई आदमी एक आदमी बेस्ट कैसे हो सकता है? नहीं हो सकता है। तो आप क्या कीजिए, पहले ना ये डिसाइड कीजिए और आराम से जुड़िए। यूट्यूब को हवा मत बनाइए, आराम से पढ़िए, कोई एक टीचर से पढ़िए तो आपको ज़्यादा हेल्प मिलेगा, ठीक है। ज़्यादा इधर उधर नहीं करना। अब चलिए पढ़ाई पे आते हैं और आप लोग डेली जुड़िएगा बारह बजे, बहुत बेनिफिट होगा क्योंकि हम लोगों ने पाँच साल तक ऑफलाइन क्लास में काम किए हैं, जितना उसका अनुभव है वो आपको यूट्यूब पे ऑनलाइन में बहुत फायदा होगा। क्योंकि जान लीजिए इलेवन ट्वेल्थ ना बहुत बड़ा बेस है, टेंथ आपके घर में जो भैया है चाहे कोई भी जो कॉम्पिटेटिव की तैयारी कर रहे होंगे, वो एक चीज़ हमेशा बोलते होंगे, अगर तैयारी किए होंगे होंगे तब, कि भाई नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ अच्छा से पढ़ो, ये बेस है। उनका कहने का मतलब ये होता है कि अगर आप टेंथ ट्वेल्थ स्टैंडर्ड से नीचे अगर बढ़िया से एक एक चीज को जानते हैं, physics, chemistry, math, Hindi, English, इतिहास, भूगोल, तो आपके अंदर ना बहुत काबिलियत आ जाएगा। जब आप कॉम्पिटेटिव में जाएंगे ना तो आप बेस्ट हो जाएंगे, एकदम कोचिंग का बेस्ट लड़का रहेंगे। ये हम आपको बता रहे हैं, इसलिए ये जो सेशन है बहुत पढ़ने वाला है। चलिए ऑब्जेक्टिव का आंसर बताइए, जल्दी से आंसर बताएंगे आप लोग कमेंट के माध्यम से, ठीक है। देखिए क्या है, आप एक प्रॉपर्टी पढ़े होंगे, tan इनवर्स एक्स जो कॉट इनवर्स एक्स बराबर होता है पाई बाई टू, ठीक, यानी ये प्रॉपर्टी है, ये प्रॉपर्टी है tan इनवर्स एक्स जो कॉट इनवर्स एक्स बराबर पाई बाई टू, तो कॉट ये हो गया पाई बाई टू, और पाई बाई टू का मतलब हो गया नब्बे, कॉट नब्बे के मान, और कॉट नब्बे के मान याद नहीं है तो टेन नब्बे के तो याद होना चाहिए क्या।
टेन नब्बे के मान याद होना चाहिए। टेन नब्बे की भी मान मान लीजिए याद नहीं है आपको तो साइन नब्बे बटा कॉस नब्बे याद होना चाहिए। साइन नब्बे को तो आप प्यार से वन बोलते हैं बोलते हैं ना। आप कॉस नब्बे को ज़ीरो तो वन बटा ज़ीरो इन्फिनिटिव यानी टेन नब्बे इन्फिनिटिव तो कॉट उसका उल्टा तो इन्फिनिटिव का उल्टा ज़ीरो, बस हो गया। आप अगर चाहेंगे तो कैसे सोच समझ के बना सकते हैं, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ेंगे, आप लोग इस चीज को ध्यान रखें, वीडियो को शेयर जरूर करें। चलिए क्वेश्चन खत्म है। हाँ, जो भी बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन था वो आपको अभी कराए हैं, जो एग्जाम में आता है। और ये क्वेश्चन आपको हम देंगे कि अगर आप वीडियो देखते हैं तो सीरियस होकर देखते हैं कि नहीं। आप इसको ना एच डब्ल्यू के रूप में ले लीजिए और बनाइए। हम थोड़ा सा हेल्प भी कर देते हैं, लेकिन घर पे बैठ के बनाइए, ठीक है। यहाँ टू एक्स बटा one plus x square, two tan theta बटा में one plus tan square theta, sine two theta का फॉर्मूला है। देखिए वन माइनस वाई स्क्वायर, यहाँ पुट कर दीजिए tan, one minus tan square theta बटा में one plus tan square theta, cos two theta का फॉर्मूला, फिर कॉस से कॉस कैंसिल टू थीटा। तो आप इस प्रकार से बना सकते हैं। आप इसको एच डब्ल्यू ले लीजिए और आराम से बनाइए, और बन जाएगा ना तो आराम से बता दीजिए कि बना कि नहीं बना, और बनेगा क्यों नहीं, जब चाहेंगे तो बन ही जाएगा। तो फिर हम लोग आज इतना ही, जो भी वी वी आई क्वेश्चन था एक्सरसाइज 2.2 से, जिसको हमने कल और आज मिलकर कराया, कुछ क्वेश्चन जो छूटा है, जो ऑब्जेक्टिव छूटा होगा और एक दो क्वेश्चन और छूटा होगा, तो उसको हम लोग क्या करेंगे, कल देखेंगे, और कल फुल्ली ऑब्जेक्टिव रहेगा, ठीक है। अभी क्वेश्चन इससे आगे टाइप हुआ नहीं है तो अब हम टाइप तो नहीं करा सकते अभी जस्ट। तो आप क्या करेंगे कि कल जुड़ेंगे और कल पूरे 10 साल का सारा ऑब्जेक्टिव देखेंगे, और बोर्ड में देखिए कितना आसान आसान क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, एकदम आराम से पढ़ाई कीजिए, बाय बाय।